नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं R9TV, आपके साथ मैं हूं पंकज रौतेला। फेस टू फेस में यूपी के चर्चित उन्नाव रेप केस में दोषी करार दिए गए बीजेपी विधायक कुलदीप सेंगर की विधानसभा सदस्यता खत्म कर दी गई है। कुलदीप सिंह अब विधायक नहीं रहा। प्रमुख सचिव विधानसभा प्रदीप कुमार दुबे ने अधिसूचना जारी की और आज इसी पर आमना सामना होने वाला। महिला सम्मान की बात, महिला सुरक्षा की बात, और जब जब महिला अपराध यहां बढ़ा उत्तर प्रदेश में तो यहां सियासत भी गरमाई। फेस टू फेस में बीजेपी से मनोज पंडित, स्वागत है आपका। समाजवादी पार्टी से अरविंद कठेरिया सामना करेंगे एक दूसरे का, लेकिन उससे पहले रिपोर्ट आपको दिखा रहे हैं। कुलदीप सेंगर को मिली किए की सजा। पहले कानून ने तोड़ा सेंगर का घमंड और अब विधायकी हुई खत्म। रेप का दोषी सेंगर नहीं रहा विधायक। जी हां, महिला सुरक्षा को लेकर उत्तर प्रदेश की सियासत हर वक्त गरमाई रहती है, लेकिन मामला तब और गंभीर हो जाता है जब महिला सुरक्षा का दम भरने वाला सियासतदान ही महिला के सम्मान को तार तार करता है। बात कुलदीप सेंगर की हो रही है। उन्नाव रेप केस में कुलदीप सेंगर की विधायकी खत्म कर दी गई है। विधानसभा सचिवालय द्वारा अधिसूचना के मुताबिक कुलदीप सिंह सेंगर 20 दिसंबर 2019 से यूपी विधानसभा का सदस्य नहीं माना जाएगा। इसी के साथ ही 20 दिसंबर 2019 से बांगरमऊ विधानसभा खाली हो गई है। कुलदीप सेंगर अब एमएलए नहीं है। रेप का आरोपी कुलदीप सेंगर अब विधायक नहीं रहा। कुलदीप सिंह सेंगर की विधानसभा सदस्यता खत्म। सेंगर को उन्नाव रेप केस में मिली है उम्र कैद की सजा। सजा के ऐलान के दिन से सेंगर की सदस्यता खत्म। 20 दिसंबर 2019 से बांगरमऊ सीट मानी जाएगी खाली। विधानसभा के प्रमुख सचिव प्रदीप दुबे ने जारी की अधिसूचना। 1 अगस्त 2019 को सेंगर का बीजेपी से हुआ निष्कासन।
जो सजाए याफ्ता होते हैं उनकी सदस्यता जाती है, तो उसके क्रम में कुलदीप सिंह की भी सदस्यता गई होगी, अभी मेरे पास जानकारी नहीं है। लेकिन एक ये विधानसभा अध्यक्ष का अधिकार है कि जब किसी को सजा हो जाती है जनप्रतिनिधि रहते हुए तो उसकी सदस्यता जाती है।
नहीं, देखिए, जो नियम है उस नियमानुसार ये सब कार्रवाई हो रही है और ये सही भी है। उसमें सुप्रीम कोर्ट का भी जजमेंट है और जो अध्यक्ष जी ने जो निर्णय लिया है उसको नियम के तहत ही उन्होंने ये लिया है।
विपक्ष भी आरोप लगा रहा है कि बहुत पहले फैसला हो जाना चाहिए था, देरी।
देखिए, जो चीजें होती हैं उनको एक जब, जब विपक्ष के पास कुछ होता नहीं है ना बोलने को, तो वो बिना सोचे समझे बोलते हैं। एक सुप्रीम कोर्ट का एक आदेश है कि आप कन्विक्शन के साथ ही ये सब चीजें कर सकते हैं। जब कन्विक्शन होएगा तो आपका सत्र चलता है, और जब सत्र चल रहा है उसमें कार्रवाई हुई है तो देरी कहाँ है।
वहीं सेंगर की विधायकी जाने पर विपक्ष क्या कह रहा है, दिखा रहे हैं।
ये एक बहुत संवेदनशील मामला है महिलाओं के उत्पीड़न का। तो मेरा मानना है कि कोई इस तरह का आरोप लगे उसको सरकार को बहुत संवेदनशीलता से लेना चाहिए, चाहे जो भी सरकार हो। महिलाओं का उत्पीड़न या महिलाओं के साथ ऐसी अशिष्टता अगर कहीं हो रही है तो उसकी ठीक से जांच होनी चाहिए। लेकिन मेरा ये इस बात पर बल है कि जहां हम इस पर बहुत कॉन्शियस रहें कि कोई महिला के साथ अन्याय ना होने पावे, उससे ज़्यादा हम कॉन्शियस रहें कि कोई व्यक्ति गलत फंसने भी ना पाए।
भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति रही है। इसके पहले कई मंत्रियों को, कुछ विधायकों को, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को भारतीय जनता पार्टी की सरकार बचाती रही है। तो भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं के लिए सरकार की दूसरी नीति है, अपराधियों के लिए सरकार सॉफ्ट रहती है। अलग की बात है, जो राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी का विरोध करते हैं, उनके खिलाफ बोलते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई करने की बात करती है और बदले की भावना से काम करती है।
बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने 2013 के एक फैसले में कहा था, अगर कोई विधायक, सांसद या विधान परिषद सदस्य किसी भी अपराध में दोषी पाया जाता है और उसके चलते उसे कम से कम दो साल या उससे ज्यादा की सजा होती है तो वह तुरंत अयोग्य हो जाएगा, यानी वो जनप्रतिनिधि नहीं रह जाएगा। और उसी का नतीजा है कि कुलदीप सेंगर को धारा 120 बी आपराधिक साजिश, धारा तीन अपहरण, धारा तीन सौ छियासठ शादी के लिए मजबूर करने के लिए एक महिला का अपहरण या उत्पीड़न, तीन सौ छिहत्तर बलात्कार और अन्य संबंधित धाराओं, साथ ही पॉक्सो के तहत दोषी ठहराया गया और सजा दी गई। वहीं खबरों की माने तो बांगरमऊ विधानसभा सीट पर उपचुनाव के लिए जल्द ही अधिसूचना जारी हो सकती है। लखनऊ से गगन मिश्रा, R9TV, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। तो जो जैसा करेगा वैसा भुगतेगा, वैसा ही सेंगर के साथ हुआ है। अधिसूचना के मुताबिक सजा के ऐलान के दिन से ही सेंगर की विधानसभा सदस्यता खत्म मानी जाएगी। बांगरमऊ विधानसभा सीट 20 दिसंबर 2019 से खाली खाली रहेगी, खाली घोषित की गई है। और गौर करने वाली बात यह है कि पार्टी से निष्कासित हो गए, बीजेपी से निष्कासित हो गए विधायक कुलदीप सेंगर, जो अब विधायकी भी नहीं रही है। Unnao GangRape केस में पिछले साल उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी कोर्ट द्वारा और इसके अलावा कुलदीप पर 25 लाख रुपए का जुर्माना भी लगा था। लेकिन महिला सुरक्षा को लेकर, महिला अपराध को लेकर उत्तर प्रदेश में जीरो टॉलरेंस जो अंजाम सेंगर का हुआ है, पैगाम तो पहुंच गया होगा माननीयों तक भी। आपका रुतबा कितना ही बड़ा क्यों ना हो, आप नेता क्यों ना हो, आप जनप्रति प्रतिनिधि चाहे कितने बड़े क्यों ना हो, आप पर कार्रवाई होगी अगर आप किसी भी आपराधिक घटना में लिप्त हैं तो। फेस टू फेस में सामना करने के लिए समाजवादी पार्टी से हमारे साथ कठेरिया जी हैं, तो बीजेपी से मनोज जी हमारे साथ हैं। आप दोनों एक दूसरे का सामना करें। चर्चा की शुरुआत मनोज जी मैं आपसे करना चाह रहा हूं। जाहिर सी बात है, महिला सुरक्षा को लेकर उत्तर प्रदेश की सियासत गर्म रहती है और मीडिया सेंटर्स में अक्सर डिबेट्स होती है। कोई भी सरकार हो, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी की सरकार या बीजेपी की सरकार, लेकिन आज एक संदेश तो समाज के बीच में चला गया, उन तमाम माननीयों के बीच में चला गया मनोज जी, कि वाकई में गलत करोगे तो गलत भरोगे।
नहीं नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। हम लोगों ने देखा कि जो अब चूंकि ये विधायक हैं और इनको सजा हो गई है तो पार्टी से तो पहले निष्कासित कर दिया गया था इनको, और अब सजा होने के बाद एक प्रावधान है कि किसी भी जनप्रतिनिधि को अगर सजा हो जाती है तो वो किसी भी सदन का अगर सदस्य है तो उस सदन में से उसको जो है बर्खास्त कर दिया जाता है और उसको हटा दिया जाता है वहाँ से। और रही बीजेपी की बात, बीजेपी किसी भी या हम किसी भी ऐसे आदमी के समर्थन में कभी है ही नहीं कि जो महिलाओं का सम्मान ना करता हो। हम तो उस धारा पे चलने वाले लोग हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और महिलाओं का सम्मान। आपने देखा बजट में भी एक अलग प्रावधान जाके लाके रखा है हम लोगों ने। 2000 करोड़ का बजट हम लोगों ने रखा कि जो महिलाएं हैं, जो शिक्षित महिलाएं हैं, जो और लोग हैं, जिनको हम सब आ, पेंशन देने का काम करेंगे और चीज़ों का काम करेंगे। एक अलग से फोर्स बनाने की बात कर रहे हैं कि जो लोग महिलाओं के खिलाफ अत्याचार की बात कर रहे हैं और चीज़ों कर रहे हैं, उन सबके लिए एक पूरा डिपार्टमेंट अलग बना रही है यूपी पुलिस, कि जिससे कि हम लोग जो है उनकी सुरक्षा कर सकें। और रही बात यह कि जो लोग आज हम पे उंगली उठा रहे हैं वो लोग अपने ग्रेवान में झांक के देखें ना, इन्हीं की पार्टी के इन्हीं के लोग जो कहते थे कि भाई चलो ठीक है बच्चे हैं गलतियां हो जाती हैं, आज वो लोग हम पे उंगली उठा रहे हैं। तो ये मुझे नहीं लगता कि ये कहीं से भी जो है लॉजिकल कोई बात है इनकी।
अरविंद जी।
मनोज जी, <clears throat> मुझे बड़ा आपकी बातों में ताज्जुब आता है कि 2017 के बाद जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, उन्होंने लगातार विशेष रूप से नारी उत्थान के कार्यों में रुकावट डाली है। मैं आपको बताऊं कि unnao में स्पेशली अट्ठानवे से 100 रेप की घटनाएं हुई हैं एक प्रदेश में, और विशेष रूप से अगर खास एक डिस्ट्रिक्ट में अगर लगातार वारदात होती चली जा रही है तो ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। जिस तरह से आदरणीय योगी जी लगातार अपने वक्तव्य वक्तव्यों में कहते हैं कि मैं सख्त हूँ और कानून सख्त है और दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा, तो उन्हें बहुत ही सख्त सख्त पहले कार्रवाई करना चाहिए। जैसे कि उनके ऊपर 122 बी तीन सौ तिरसठ किडनैपिंग का और कई सारे मुकदमे लगे थे और आदरणीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश भी था, तो ये तो सदस्यता उनकी बहुत पहले खत्म की जानी, आज कोई बहुत तारीफ की बात नहीं है।
जी
बल्कि मैं तो दुख प्रकट करता हूँ कि जिस बच्ची को जान से मारने का प्रयास कर दिया का, किया गया, जिसके परिवार को खत्म कर दिया गया, ठीक ना, जिसके भाई को मरवा दिया गया, गवाह को मरवा दिया गया, वकील को मरवाने का प्रयास किया, ऐसे दुर्दांत अपराधी को की सदस्यता बहुत पहले खत्म की जानी चाहिए।
मनोज जी,
और
कठेरिया जी, वो दिसंबर से खत्म हो गई, उसके बाद जो सत्र चलेगा, आप बताइए कि जब सत्र चलता है तभी कोई चीज प्रक्रिया में आती है, ठीक है।
देखिए मनोज जी, मनोज जी, मनोज मनोज जी, मनोज जी, घोषणा आज हो रही है तो आज की मानी जाएगी।
वो दिसंबर में जब उसके बाद पहला सत्र है ये, और सत्र के सत्र में खत्म कर दी गई वो प्रक्रिया।
विधानसभा आदरणीय प्रदीप दुबे जी को पहले से ही इनको अनाउंसमेंट करना चाहिए। और जिस तरह से आप देख रहे थे आदरणीय साक्षी महाराज आपके सांसद जी लगातार मिलने के उनसे प्रयास कर रहे थे, उनको जन्मदिन पे बधाई दे रहे थे, इससे मैं बहुत ज़्यादा नहीं कहना चाहूँगा, लेकिन इससे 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 पार्ट इससे पार्टी के नेताओं की इससे पार्टी की इससे पार्टी के नेताओं से नेताओं की छवि का पता चलता है।
कोई बधाई नहीं, ऑलरेडी क्या है, साक्षी महाराज का इलाका है और साक्षी महाराज व्यक्तिगत किसी से, देखो पार्टी का कोई मतलब नहीं है, पार्टी ने पहले से निकाल के उनको बाहर खड़ा कर दिया, पार्टी से उसका कोई सरोकार नहीं है। साक्षी महाराज अगर किसी से मिलने जाते हैं तो वो उनका व्यक्तिगत अपना मत है, और किसी से मिलने जा सकते हैं, लोकतंत्र है, किसी से मिलने से किसी को थोड़ी रोक दोगे आप।
देखिए, अगर किसी राजनीतिक व्यक्ति के ऊपर, चाहे वो समाजवादी पार्टी का हो या भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस का, अगर एक आध मुकदमा लग जाता है तो ये ऐसा भी हो सकता है कि भाई राजनीति के तहत उस पर लगवाया गया, लेकिन अगर किसी के ऊपर लगातार मुकदमे लग रहे हैं, लगातार उसके ऊपर आरोप लग रहे हैं, तो ऐसे लोगों से पार्टी को बचना चाहिए। मैं जानता हूं कि ठीक है, आप अपनी छवि अच्छी कर लें अपने कह के, वो एक अलग चीज है, लेकिन कुलदीप सेंगर की जी के माध्यम से बहुत ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी की छवि धूमिल हुई है और ये आपको तहे दिल से स्वीकार करना चाहिए।
नहीं, सेंगर ऑलरेडी, जब सेंगर, सेंगर तो ऑलरेडी समाजवादी पार्टी में थे, आप शायद भूल रहे हैं। सेंगर सपा के विधायक बाद में बने, बाद में चीजें हुई, उसके पहले उनके जो खिलाफ मुकदमा हुआ था वो समाजवादी पार्टी का टाइम से था।
मनोज जी, मैं सिर्फ मैं सिर्फ मैं मैं सिर्फ देखिए, हालांकि मनोज जी मनोज जी मनोज जी
हम लोग, हम लोग उसको डिफाइन नहीं कर रहे हैं, हमें आपको ये नहीं बोल रहा हूं कि हम उसको डिफाइन कर रहे हैं, पर हम ये बोल रहे हैं कि कोई भी कोर्ट, माननीय कोर्ट ने अगर सजा दी है तो उसके लिए बिल्कुल वो आदमी किसी भी सदन का सदस्य नहीं रहेगा, और चाहे वो
मनोज जी, इस मनोज जी, इस समय हमारे देश के हालात ठीक नहीं हैं, इसलिए कड़ुए वचन मैं नहीं बोलना चाहता हूं। देखिए, कल मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था कि आपका एक महाविद्यालय का जो विधायक है वो लड़की डायरेक्ट आरोप लगा रही है कि यहाँ लड़कियों के साथ लगातार रेप हो रही है, लड़कियों को परेशान किया जा रहा है। आपके भदोही के विधायक थे, उनके ऊपर कई महिलाओं ने आरोप लगाए हैं। ऐसा क्या यार, आप मुझे समझ में नहीं आता है कि लोग आपको क्या देते हैं, ऐसे अपराधियों को आप क्यों बकसते हो? भारतीय जनता पार्टी अपने को एक बहुत अच्छा पार्टी बताती है, लेकिन देखिए मैं विपक्ष हूँ, अगर मैंने, मैं मैं विपक्ष में हूँ, मैं विपक्ष में हूँ, मैं लगातार मुद्दा उठाऊँगा।
कठेरिया जी, उसकी जाँच हो रही है, शिकायत तो करो, जाँच हो रही है, शिकायत करें, जाँच करेंगे। ऐसे तो है नहीं ना किसी भी आदमी को पकड़ के आप उठा के जेल भेज दोगे।
मैं देखिए देखिए हमारी पार्टी हमारी पार्टी जब शासन
भाई विधायक जनप्रतिनिधि होता है, जब किसी भी आदमी ने विधायक के खिलाफ शिकायत दी है तो जाँच की जाएगी ना उसकी।
मेरी मेरी जाँच की जाएगी, ऐसा नहीं है। जाँच, कुछ केस भारत में ऐसे हैं जो बेहद दंडनीय अपराध में आते हैं, जैसे एस सी एस टी एक्ट है, महिलाओं का उत्पीड़न है, ठीक है ना, या डावरी है, ऐसे केसों पे डीएसपी रैंक की तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए। और मैं आपको तय मतलब एक दावे के साथ कहना चाहता हूं कि आप तीव्रता के साथ डीएसपी रैंक के अधिकारी को लगा के बल्कि उसकी कुर्की वगैरह करवाई जानी चाहिए ताकि अपराधियों पे कंट्रोल हो और आप लोग अपनी छवि को बचा सकें।
बिल्कुल जाँच हो रही है, मुकदमे के बाद, मुकदमे के बाद जाँच कहीं नहीं, नहीं, मुकदमे के बाद जाँच नहीं रोकी जाती, जाँच हो रही है, प्रॉपर जाँच हो रही है उसकी, और जो भी दोषी पाया जाएगा उसको बख्शा नहीं जाएगा।
समझे मनोज जी, इस मनोज जी इस समय, मनोज जी इस इस समय आपके पार्टी, इस समय आपके पार्टी के लोग बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है।
योगी जी ने एक आदमी मुझे बता दो जिसको बख्शा हो, एक भी आदमी नहीं बख्शा, चाहे वो कोई भी है। चिन्मयानंद जैसे लोग, चिन्मयानंद जैसे आदमी को जेल भेज दिया, आप बताइए इससे बड़ी बात क्या हो सकती है?
देखिए देखिए मैं आपकी, मैं आप, आप अरे उनके, उनके ऊपर 30 से 35, देखिए मैं किसी के ऊपर आरोप नहीं लगाऊँगा, 30 से 35 वीडियो उनके आ रहे हैं।
हम लोग किसी के साथ नहीं खड़े हैं।
मुझे ताज्जुब होता है कि ऐसी न्याय प्रक्रिया में ऐसा देखिए कैसा सिस्टम है।
नहीं, आप किससे ताजुब हो रहा है?
और समझे मुझे, अरे देखिए देखिए अगर किसी, अगर किसी माननीय के ऊपर आरोप लगता है, सबसे पहले उस माननीय को ही रिजाइन कर देना चाहिए।
सरकार से ताजुब हो रहा है, कोर्ट से हो रहा है, या जाँच एजेंसी से हो रहा है? आप मुझे बताइए तो सही।
इसके बाद उस पार्टी, चाहे पार्टी कोई हो, ऐसे किसी भी व्यक्ति को जो माननीय है, चाहे वो सांसद हो या विधायक है, और उसके पास जरूरत से ज्यादा आरोप लग रहे, भाई एक दो आरोप लगना तो दुर्भाग्य है, हो सकता है राजनीति के
जी।
वो राजनीति से प्रेरित भी हो सकते हैं भाई।
रूप से, लेकिन हाँ, लेकिन अगर,
अगर मान लो कोई आदमी, आप
अरविंद कठेरिया जी
लेकिन अगर
चुनाव लड़ने जा रहे हैं,
एक सवाल का जवाब
30-35
आप कहीं लड़ने जा रहे हैं,
दीजिएगा।
आरोप लग रहे हैं, 30-35 वीडियो आ रहे हैं, तो
अगर हम, अगर हम कुछ कर रहे हैं तो हो सकता है राजनीति
अरविंद कठेरिया जी, आपने बहुत अच्छी बात
ऐसे,
से प्रेरित
बोली।
ऐसे आदमी से पार्टी को किनारा करना चाहिए।
हो, पर लेकिन किसी आदमी के पीछे लगातार शिकायतें आ रही है, लगातार चीजें आ रही हैं, उनको बख्शा नहीं जाता।
और इससे और, और, और देखिए मैं बता दूं, कुलदीप सेंगर और चिन्मयानंद को लेके भारतीय जनता पार्टी की बहुत किरकिरी हुई है और आज इन्होंने दोनों लोगों ने महिलाओं का खुलेआम उत्पीड़न किया है, समझे।
नहीं कठेरिया जी, क्या ये उत्तर प्रदेश में पहली बार ऐसा हो रहा है जब जिस दल आ, की सरकार हो और उस दल के माननीयों पर आरोप लगे हों?
देखिए ब्रदर, हर सरकार में देखिए कोई पहले भी सर देखिए एक छुट छुटपुट घटनाएँ होती रहती हैं, लेकिन ले, आप, आप बताएँ अगर हमारी सरकार में कोई आरोप है, बताइए आप,
देखिए नहीं लगा ना, आपने आपने कार्रवाई की बात की, एग्री, लेकिन ढिलमुल रवैया तो आपका भी रहा था जनाब।
कहां आरोप नहीं है बताइए?
आप बताइए, आप बताइए।
आपके, आपके सबसे बड़े मुखिया, आपके सबसे बड़े मुखिया ने बोला कि बच्चे हैं, गलती होती रहती है। आपके टाइम में फांसी लगा दी गई लड़कियों को,
एक और नाम जोड़ दीजिएगा गायत्री प्रसाद
देखिए मनोज जी, मनोज
आपके टाइम में पेड़ पर
प्रजापति का।
जी, मनोज जी, मनोज जी, आप, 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 आप एक क्वालिफाइड, आप, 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 आप एक क्वालिफाइड आदमी है।
लटका दी गई लड़की को। आप कह रहे हैं कि हमारे, हमारी सरकार में कुछ हुआ हो? आपसे बड़ा नरसंहार कभी नहीं हुआ। मुजफ्फरनगर कांड आपकी सरकार में हुआ, आपके सामने हुआ।
सुनिए, अगर हमारे मुखिया, अगर हमारे मुखिया बच्चा कहते हैं, बच्चे का मतलब होता है चौदह साल से छोटा, उसको माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, अगर चौदह साल से छोटा बच्चा है तो वो अपराध की
आप कह रहे हैं हमारे काम नहीं हुआ।
अरविंद जी,
श्रेणी में नहीं होती है।
अरे कोई भी बच्चा हो कठेरिया जी, ये सघन, ये गहन, ये ऐसा अपराध है, इस अपराध में किसी को नहीं बख्शा जा सकता, चाहे वो चाहे माइनर हो।
और और बच्चों से गलती हो जाती है। हमारे नेताजी ने एक बार कहा था, आप लोगों के पास, आप लोगों के पास कोई गवाह नहीं है, कोई साक्ष्य नहीं है, सिर्फ आप दो उदाहरण लेके आते हो, एक गायत्री जी का, एक नेताजी का। मेरे नेताजी धरती पुत्र हैं और उन्होंने उत्तर प्रदेश की जनता के लिए एक पिता का काम किया है। आज देखिए आज के उत्तर प्रदेश में किस तरह से गौ माता आपकी परेशान हो रही, भूखों से मर रही है, किसान बेहाल है। आप कल की घटना देखिए दिल्ली में, आपके कपिल मिश्रा जी ने, आपके कपिल मिश्रा जी ने किस तरह बयान बनवाए, बयान देकर किस तरह वहां पर स्थिति पैदा कर दी।
अरविंद कठेरिया जी, दिल्ली छोड़िए, दिल्ली छोड़िए। आप ये मानते हैं ना, आप ये मानते हैं ना, अपने रसूख से, अपने रसूख से, अपनी पहुंच से ऐसे माननीय जिन पर ऐसे आरोप लगते हैं वो बचते हैं, बचने की पूरी कोशिश करते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल, देखिए देखिए हम नहीं, हमारे पार्टी ने लगातार ये आरोप लगाए, हमारे पार्टी ने लगातार ये आरोप लगाए हैं कि चिन्मयानंद जी को, कुलदीप सेंगर को और उत्तर प्रदेश की पूरी जनता चिल्ला रही है कि इन लोगों को भारतीय जनता पार्टी लगातार बचाने का प्रयास कर रही है।
दोनों जगह ऐसा हुआ जनाब।
और सिर्फ यही नहीं, जितने भी इनके दबंग बड़े नेता हैं उनको भारतीय जनता पार्टी लगातार बचाने का प्रयास करती है।
भारतीय जनता पार्टी समाजवादी पार्टी की तरह नहीं है कि किसी को बचाएगी।
समझे समझे। देखिए मनोज जी, मनोज जी, हमारी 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 पार्टी हमारी पार्टी महिलाओं को संरक्षण देने का काम करती है।
आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी किसी को नहीं बचाती, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो पदाधिकारी हो, चाहे एक आम कार्यकर्ता हो।
हमारी सरकार में 55 लाख महिलाओं को पेंशन दी गई थी और जो आज वो महिलाएं सुबह उठ के सबसे पहले रोने का काम करती हैं और वो कोसती हैं कि ऐसे लोगों का मैं क्या करूं जिन लोगों ने मेरे आगे से रोजी रोटी छीन ली, आज मेरे बच्चे रो रहे हैं। आज आज देखिए किस तरह से आपकी सरकार में किस तरह प्रतिदिन 123 एस सी एस टी की घटनाएं हो रही हैं। सैंतालीस point six four percent S C S T की घटनाएं तेजी से बढ़ गई हैं। आप देखिए, मैं आपके माध्यम से और चैनल के माध्यम से मैं तो विशेष रूप से उत्तर प्रदेश और जहां जहां सरकारें आपकी है, मैं ये अनुरोध करना चाहता हूं और आयोग को सख्त होना चाहिए कि ऐसे लोगों को उत्पीड़न पे अंकुश लगे।
ठीक है मनोज पंडित, एक सवाल, वही सीधा सवाल जो कठेरिया साहब से था वही आपसे भी है।
जी।
ये माननीय लोग जिन पर, जिनको जनप्रतिनिधि हम कहते हैं, और जब आरोप लगते हैं और उसके बाद जो स्थिति समझ में आती है, जब कोर्ट सजा सुनाती है, जब विधायकी जाती है, तब पता चलता है कि ये जनप्रतिनिधि का एक रूप ये भी होता है।
जी। बंधु पार्टी देखिए, मैंने कह रखा, पार्टी चाहे कोई हो, चाहे कांग्रेस पार्टी हो, चाहे सपा हो, अपराधियों से सभी पार्टियों को किनारा करना चाहिए।
नहीं नहीं, मैं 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 मनोज जी से सवाल पूछ रहा हूं, आपसे मैंने सवाल पूछा, आप जवाब नहीं दे पाए हैं जनाब। आपने ईमानदारी से कबूल करना चाहिए था कि हाँ, अपनी पहुंच का, अपनी रसूख का, अपने पद का, अपने मंत्री मंत्री होने का गुरूर का, ये सब का फायदा उठाया जाता है।
पंकज भाई पंकज भाई, हम लोग हम लोग जिस जो हमारा काम करने का तरीका है, जो धारणा है, हम किसी भी ऐसे, ये तो पार्टी के पदाधिकारी, हमने सेंगर को बहुत पहले पार्टी से बाहर निकाल दिया, हमने चिमनानंद के साथ हमने कोई मदद नहीं की। आप देखिए, और इसकी बात छोड़िए, ये तो एक बहुत जनप्रतिनिधि हैं, अगर जनप्रतिनिधि छोड़ो, एक आम आदमी भी अगर कोई शिकायत करता है तो पूरी की पूरी कार्रवाई होती है उस पर। पूरा आप जैसे मेरे मित्र ने कहा कि हमने पेंशन दी, हमने ये दिया, हम लोगों ने भी पेंशन का एक पूरा का पूरा बजट रखा है। जो उत्तर प्रदेश में जो महिलाएं हैं, जो बच्चियां हैं, सबसे ज्यादा हम लोग काम कर रहे हैं। और गायों की बात रही, जो गाय, जिन गायों को पहले काटा जा रहा था, चीजें की जा रही थी, उन गायों के लिए हमने पूरा का पूरा जिले वाइज हम लोगों ने उनके उनके रखने के लिए डीएम को बजट दिया कि वो उनको रखे और वो किसी किसान की खेती ना खराब करे, किसी का सिस्टम ना खराब करे उनको।
मनोज जी, मनोज जी, मैं निश्चित ये इस बिल्कुल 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 मैं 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 आपके मैं आपके पक्ष में हूं, बिल्कुल गौ माता की रक्षा होनी चाहिए, मैं इसके लिए तहे दिल से आदरणीय योगी जी का धन्यवाद करता हूं। लेकिन रक्षा के नाम पर जिस तरह आज गौ माता को मैं मरते हुए देख रहा हूं, मेरा दिल रोता है मनोज जी, मैं देखता हूं। और आपके जो है वो जो हमारे, क्या कहूं मैं उनको, गौ पिता समझे, पूरी फसल बर्बाद कर रहे हैं, उनसे बचाइए। किसान मरा जा रहा है, लोगों को नमोनिया हो रही, रात में पहरा दे रहे हैं, उनकी व्यवस्था करिए।
जी
पिछली स, पिछले समय में भी 600 करोड़ रुपया गाय को नाम पर दिया।
नहीं, थोड़ा अरविंद जी थोड़ा इस बात पर भी फोकस कर लें।
जी
देखिए, ये गाय, सांड, गोबर, ये चर्चाएं होती रही हैं।
जब मैं तो मैं बहुत डरता हूं, मैं तो उनको मैं मैं तो उनको गौ पिता बोलता हूं, मैं उनको मैं मैं तो मैं तो मैं तो मैं तो साण साण नहीं बोल पाऊंगा, मैं तो डरता हूं, मैं उनको गौ पिता बोल रहा हूं भाई, मैं
आज चर्चा के केंद्र में माननीय होने चाहिए। वो माननीय चाहे आपकी पार्टी के रहे हो, आपकी सरकार में मंत्री रहे हो, या चाहे आपके पार्टी के सर्वे सर्वा रहे हो, या फिर बीजेपी या कांग्रेस।
अरे आप कुछ, आप साण बोलिए चाहे गौ पिता बोलिए, कौन रोक रहा है आपको?
तो मैं गौ पिता बोल रहा हूं, समझे भैया?
हमने ये नहीं बोला, पर हम लोग किसी भी ऐसे, चाहे वो
भैया मैं तो कुछ गलत बोलने में डरता हूं, लेकिन
मनोज पंडित,
किसी भी पार्टी का हो चाहे कोई भी हो, ऐसे
लेकिन लेकिन
अरविंद कठेरिया, चर्चा इस पर नहीं है
किसी आदमी के
लेकिन
जनाब।
पक्ष में नहीं है जो महिलाओं के साथ अत्याचार करता हो, बहन बेटियों के साथ अत्याचार करता हो, हम किसी भी ऐसे आदमी के पक्ष में नहीं है।
लेकिन ऐसे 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 आज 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 देखिए, आज एक आपके उत्तर प्रदेश में एक तरफ ये साले पूरे सारे जानवर हैं, एक तरफ पब्लिक है, लोग रात रात भर पहरा दे रही है। एक तो नहरों में पानी नहीं है, समझे। हमारे देखिए, हमारे सरकार में आपको डायल हंड्रेड कितना तीव्रता के साथ का, ठीक है, अभी 112 आपके आदरणीय योगी जी ने करी, लेकिन आप ही बताइए दो साल हो चुके हैं, आपको एक प्रमुख आदमी को जो भारतीय जनता पार्टी के इतना तेज तर्रार नेता है, उसको क्या इतना समय लगना चाहिए 112 को?
नहीं कठेरिया साहब, ये ये डायल हंड्रेड, सुनिए सर, सुनिए, थोड़ा डिबेट से आप भटक रहे।
जी
इस डायल हंड्रेड पर अगर कोई बच्ची, कोई लड़की ये फोन करती है कि माननीय ने मेरे साथ ये घटना को अंजाम दिया है, क्या वो पुलिस उस वक्त काम करेगी?
जी देखो साहब, देखिए देखिए देखिए, इनकी सरकार में ऊपर से आदेश, इनकी उत्तर प्रदेश की भारतीय उत्तर प्रदेश की सरकार में, सुनिए, उत्तर प्रदेश की सरकार में, उत्तर प्रदेश की सरकार में ऊपर से आदेश में कोई कमी नहीं है, लेकिन उन नीचे आने पर कोई ना तो ढंग से फोन उठाता है, ना कोई कार्रवाई होती।
इनकी उनकी सरकार नहीं सर, बात उत्तर प्रदेश की हो रही है। देखिए, सरकार जनता चुनती है, केवल नाम बदल जाता है कि फलानी की सरकार, जनता की सरकार होती है। जी।
अभी मैं पांच दिन की घटनाएं बता रहा हूं, लगातार तेजी से घटनाएं होने लगी, समझे?
कठेरिया जी, आपको पता है, आपको पता है, मुख्यमंत्री ने अपनी वेबसाइट पर एक हेल्पलाइन नंबर है, एक पूरा कॉल सेंटर है कि कहीं भी बैठकर यूपी यूपी कॉप करके एक पूरा का पूरा वेबसाइट है, कोई भी आदमी, कोई भी आदमी उसमें कंप्लेंट कर सकता है और उसका ओटीपी आएगा उसके मोबाइल पर।
जबकि आपके देखिए, मैं फिर कह रहा हूं, आप वो आदेश जारी करते, लेकिन आज अरे अरे कोई अधिकारी कोई अधिकारी सुनने का नाम नहीं ले रहा, कोई इंस्पेक्टर सुनने का नाम ले रहा, समझे? कोई महिला महिला, अरे आप देखिए उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश की प्रतिदिन प्रतिदिन उत्तर प्रदेश में छह से, सुनो, प्रतिदिन छह से सात महिलाओं के साथ रेप की घटनाएं हो रही है, आप देखिए उनमें कोई कार्रवाई नहीं हो रही है, समझे?
उस ओटीपी के बाद आपको उसमें क्या हो रहा है उस चीज का जवाब मिलेगा आपको। आपको फाइल कौन चेक कर रहा है, कौन अधिकारी देख रहा है उसको, कौन लोग देख रहे हैं उसको, वो पूरा पूरा चलेगा उस पर।
मैं बताऊं मनोज जी, देखिए अभी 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 कानपुर की घटना, अभी कानपुर की घटना हुई है, मंगटा गांव कानपुर की घटना हुई है उत्तर प्रदेश में, तीस से पैंतीस लोग आज भी उर्सला स्थान में भर्ती है, ठीक है ना।
डिजिटल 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 सिस्टम है, उत्तर प्रदेश को डिजिटल बना रहे हैं हम लोग।
वो बाबा साहब की और भगवान गौतम बुद्ध की कथा सुन रहे थे। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि जब वो हजार साल से भगवान राम वगैरह को मानते चले आ रहे, आप लोगों को दिक्कत क्या है उससे? और उनको इतना मारा गया कि वो आज मरणासन पे है। बताइए कौन सा मीडिया, कहां पर उसकी खबर है, कौन नेता उनके पास गया, उनको क्या पैसा दिया गया? देखिए मैं आपके माध्यम और चैनल के माध्यम से आदरणीय योगी जी से ये मांग करता हूं कि कम से कम इन गरीबों को बचा लीजिए, ऐसे मत मरने दीजिए। ये भी आपके हिंदू हैं, ये भी आपके भाई हैं, ऐसा इनके साथ गलत मत करिए। आपको बताइए आज साढ़े बाईस परसेंट एस सी एस टी के लोग हैं, यदि आपके हिंदू धर्म से ये बाहर चले जाएंगे, आप मुझे बता दें आपके पास क्या बचेगा, समझे? ऐसा क्यों काम कर रहे हैं?
हमारे पास, हमारे पास क्या बचेगा क्या नहीं बचेगा, इसकी कोई, इसका कोई
क्या आपके, समझे, क्या क्या ये आपके भाई नहीं है? क्या आपके ये भाई नहीं है जिनको आप मार रहे हो? अभी देख लीजिए आप, आप अन्य प्रदेशों की घटना, गुजरात की घटना देख लीजिए, एक दलित मतलब घोड़ी भी नहीं उसको चढ़ने दे रहे हैं, ऐसा क्या दिक्कत है बताइए आप?
अरविंद कठेरिया जी, अरविंद कठेरिया जी, घर में क्या हो रहा है इस पर बात ना करके हम पड़ोस के घरों में झांक रहे हैं।
है? है? जी
देखिए, इन इन खबरों पर डिबेट
घोड़ी पे नहीं चढ़।
देखिए
होती रही है, ये खबरें हम दिखाते रहे हैं और ये हम दावे के साथ
जी
आप
कहते हैं।
नहीं नहीं, मैं आपके, मैं
तो, आप तो मी,
ठीक, आपने कहा खबर
मैं आप
आप कठेरिया जी, कठेरिया जी
कौन दिखाता है,
मैं आप लोगों पे
आप
लेकिन बात इस पर होनी चाहिए कि अगर जिम्मेदार
आरोप नहीं लगा रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं,
कठेरिया जी आप
माननीय जिसके कंधों पर सुरक्षा का जिम्मा हो, वही सुरक्षा को तार तार कर रहा हो, इज्जत और सम्मान देने की बात हो, वही सम्मान को लूट रहा हो और ऐसे में संरक्षण भी पा रहा हो।
देखिए अगर देखिए घटनाएं महोदय महोदय देखिए उत्तर प्रदेश हर हर सरकार में घटनाएं होती हैं
पंकज भाई,
चलिए, समय समाप्त हुआ
और आज
कठेरिया जी,
सर, बहुत बहुत शुक्रिया।
भी घटनाएं हो रही।
कठेरिया जी,
मेरे कहने का तात्पर्य है
मनोज जी, अरविंद जी,
कठेरिया जी मीडिया,
कि अगर घटना घट
आपका दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो कुलदीप सेंगर को किडनैपिंग और बलात्कार का दोषी पाया गया,
कठेरिया जी संविधान के चौथे स्तंभ ने आदेश
अपराधी तुरंत नहीं, मैंने मीडिया का आरोप नहीं लगाया।
कोर्ट ने सजा सुनाई, जुर्माना ठोका, अब कुर्सी भी चली गई है,
देखिए मैं
आपने कहा घटना कौन बता रहा है?
विधायकी भी चली गई है। फेस टू फेस में आज इतना ही, बाकी खबरों के लिए बने रहिए R9TV के साथ, सिर्फ खबर के लिए।